तो यह थो धी उसके हैं, तो फॉच्वाहिआद डिएन्सी माइपर्सूं के इस सकते हैं, इसे डुप कुछ भी नहीं आता है इस गाड़ी के यंदर पॉस्पारेफयो शुरुबात में ही प्राइजिंग की बात कर लें तो ज्याज़ा अच्छा होगा इस गाड़ी का जो एक्षरों प्राइजिंग है वो है 19,69,900 और ये ओन रोड यूपी के अंदर आपको जो कोश्ट करेगी काड़ वो है ओन रोड 22,84,000 बाके फीचर्स की बात कर लें तो बैक प्रोफाइल से गाड़ी की लुक्स आपने देखी ली है और बाकी ओवर्रोल उप गाड़ी की आप देख सकते है रीर से कुछ इस तरगी की है साथी मैं बूट स्पेस की भी बात करें तो गाड़ी के अंदर आपको 385 लेटर्स का बूट स्पेस मिलता है और यहाँ पर पाल्शेट ट्रे भी मिल जाती है राइटन सैड में यहाँ पर बूट लैंप आ जाता है और 3KG's के यहाँ पर हुक्स दिया है कुछ भी आप अपना समान यहाँ पर कैरी कर सकते है और यहीं पर नीजी की तरफ आपको इसके अंदर मिल जाता है 16 इंचिस का इस पेर वील अभी जो लेटेस्ट कार आ रही है 24 के अंदर उसके अंदर यहाँ पर आपको इलेक्टिक सीट्स के साथ सब्वूफर भी मिलने लगा है बाकि अब साइट प्रूफाइल्स की बात करतो साइट से हम पर इस मैट एडिशिन की लोक्स देख सकता है कुछ इस तरह की की देखने पर लगती है बाकि डिस्प्ले बे आपको डाइमेंशन वगरा शो हो रहे होगे बाकि इस गाड़ी का जो वील बेस है वो 265 mm का है जो कि क्रेटा सेल्टो से जादा है तो इस गाड़ी का जो इंटियर स्पेस है वो उससे जादा है उसके उपर हम बाद में आएगे पहले आप वीर्स देख सकते है 17 इंटिस के अलोई वील है टायर की प्रोफाइल है 205, 158, 17 की और रिवर टायर के अंदर ड्रम ब्रेक्स आते है फ्रेंट में डिस ब्रेक्स आते है ABS, EBD, Hill Assist यह सारे ही फीचर गाड़ी के अंदर आते है पर ऐसा नहीं है कि रिवर्स के अंदर ड्रम आते तो ब्रेकिंग गाड़ी की अच्छी नहीं है जो फोक्स वागन जानी जाती हो अपनी ब्रेकिंग, अपनी इंजन की पफोर्मेंस इनी चीज़ों से जानी जाती है त अब आप इस गाड़ी की टेश डाइव ले ले तो अब बात कर लेता है गाड़ी के फ्रंट से लूप की तो फ्रंट से यहाँ पर गाड़ी की लूक्स देख सकते हो तो फोक्स वागन के सिगनेचर लूक्स यहाँ पर मिलते है जो फ्रंट की जो ग्रिल है वो यहाँ पर फ फुली LED है, यहीं पर आपको Corning Fog Lamps देखने के लिए मिल जाते हैं और जो इस गाड़ी के Head Lamps है, वो भी आपको Auto Head Lamps मिलते हैं, उसका है आपर काफी अच्छा यूज करा गया है, 188 mm Ground Cleanse मिलता है, ओल्मोस्ट 190 Ground Cleanse है, तो Ground Cleanse से भी यह गाड़ी कहीं से भी मात नहीं खाएगी, काफी अच्छा Ground Cleanse आपको मिलता है इसके अंदर Auto Rain Sensing Wipers यहाँ पर आ जाते हैं, अब Engine की तरफ चले, तो यह है इस कार का 1.5L TSI 4 Cylinder Turbo Charge Engine, जो कि प्रिडूस करता है 150 BHP की प्रावर, 250 NM के Torque के साथ, और बहुत ही जादा Refine Engine है, Active Cylinder Technology भी आपको इस कार के अंदर देखने के लिए मिलती है, अगर बात करें, वो वर्क कैसे करती है तो Highways पे अगर आप अपनी गाड़ी को Cruise करके उस करते है, लगबग 70-80-90 स्पीड पे गाड़ी को चलाता है, और RPM आपके लगबग 2000 तक रहता है तो वो Active Cylinder Technology उस टाइम पे काम करती है आपके गाड़ी के 2 Cylinder बंद हो जाता है और 2 Cylinder पे कार वर्क करती है, जिससे आपकी Fuel Efficiency काफी अच्छी हो जाती है माइलेज गाड़ी जो देगी, वो Highways पे अगर आप Active Cylinder Technology आपके उन हो जाती है तो लगबग आपको 18-19 का माइलेज इस लिए निकाल देती है और बात करें, ओवर्रोल, तो City के अंदर आपको 11-12 का माइलेज निकाल के देगा यह TSI 4 Cylinder engine, देड़ तो BHP के साथ और City के अंदर आपको 14-15 निकालेगा तो आप चलते हैं कार के इंटियर की तरफ आपको इंटियर में आपको इबड़ी चेक आउट करा देता हूँ उससे पहले आपको दिखा देता हूँ इबड़ी इस गाड़ी के यहाँ पर फॉक्सवगन आप देख सकते हैं यहाँ पर चिट लगी हूँ यह इसके ऊपर इससे आप खटा के देखोगे तो यहाँ पर प्यानो ब्लैक फिनिशिंग आपको काफी अच्छी सी मिलती है बाकी इंटियर्स की बात कर तो यहाँ पर फ्रंट डोर आपको ऐसा ही मिलता जाएकर टॉप लाइन के अंदर मिलता है वही इंटियर्स की थी में आपको ब्लैक एंड ग्रेश टाइप के अंदर दी गई है चारो पावर विंडो को इस स्वीच मिल जाएगे यही से ओर्यम एडजिस्टिबल फोल्डेवल डोर लोग लोग करने का उप्शन मिल जाता है गाड़ी के अंदर चार श्पिकर चार ट्विटर आपको मिल जाते है बाकी सीट्स की बात करें तो पांचो एडजिस्टिबल हैड रेस्ट आपको मिल जाता है तो इस्टेरिंग जो है वो आपका टेलिसकोपिक अडजिस्टिबल आ जाएगा बेश विनेट से जो की आता है इस्टेरिंग पर लैधर कवर लेफ्टन साइड पर आपके क्रूस कंट्रोल आजाएगा पारपले वायलेस लीस के अंदर चल जाता है यहां पर डैश गूड पर कार्बन फिनिशिंग आपको मिल जाती है ओटक्लामिट कंट्रोल एसी आ जाएगा वेंटिलेटेज चीर्स आ जाती है है हैजर्ड लाइट का स्विच हो गया वायलेस चार्जिंग मेडवेरेंट सी आत इसके अंदर आपको संरूफ भी मिल जाता है नोमल साइज का बगी हां पर आम डिश वगएरा जाता है एडिश्टिबल अमरिश्ट आ जाता है जिसके अंदर आपको काफी अच्छा स्पेस भी आ पर मिल जाता है रही फीचर मिडवेरेंट सी आ जाते है बैसिकली जो फरक तो इस प्रोजेक्टर है डाइड लेम्स काता है सं रूफ काता है सिक्सेयर बैक काता है डिजिटल मीटर हो गया आपका वेंडिलेटी सीर्स हो गई अफिलाल एक्टिक एडिस्टिबल सीर्स भी आने लगिए तो मतलब फारक तो काफी सारा है लगबद प्राइजिंग की पर एडिस्टेबल हेड रेस्ट आ जाता है रियर का आम रेस्ट आ जाता है इसके अंदर रियर एसी वेंड्स टाइप सी चार्जिंग पोर्स भी दिये गए है और रियर से इंटियर देख सकते है कुछ इस तरी के देखने पर मिलता है तो काफी प्रीमियम लगता है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू सो